अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, जैसे कि आपने क्वेश्चन नंबर फोर और फाइव जो है देख लिया है chapter number two complex numbers का, और आज हम इसका करने जा रहे हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। इसका फर्स्ट पार्ट है फोर प्लस सेवन एटा। एक्चुअली जो क्वेश्चन नंबर सिक्स है इसमें हमने फाइंड करना है कम्प्लेक्स नंबर का इन्वर्स। ठीक है, जैसे हम रियल नंबर का इन्वर्स फाइंड करते हैं ना, टू का इन्वर्स होता है वन ओवर टू, थ्री का इन्वर्स हो गया वन ओवर थ्री। ठीक है, इसी तरह जो हमें ये नंबर दिया गया है, वैल्यू दी गई है फोर प्लस सेवन एयोटा, इसके इसका हमने फाइंड करना है इन्वर्स। तो सबसे पहले आपने करना क्या है कि इसको लेट कर लेना है z equal to four plus seven iota. ठीक है, और नेक्स्ट नेक्स्ट स्टेप में आपने इसका रेसिप्रोकल ले लेना है, इसको वन ओवर जी कर लेना। ठीक है, और साथ में जो वैल्यू होगी उसको भी आपने उलट करके लिख देना है उसका, यानी कि ये वो फोर प्लस सेवन ही होता था, one over four plus seven iota बन गए। अब क्वेश्चन नंबर फाइव में हमने आ, कुछ क्वेश्चन में रैशनलाइजेशन की थी, यानी कि नीचे वाले के साथ नीचे वाले जो भी वैल्यू होगी बटे में, यानी कि डिनोमिनेटर में फोर प्लस सेवन योटा है, तो जो योटा वाली वैल्यू होगी इसका आपने साइन चेंज कर देना है। ठीक है, यानी कि फोर माइनस सेवन योटा के साथ मल्टीप्लाई भी कर देना है और डिवाइड भी कर देना है। ठीक है, अब वन को आपने नेक्स्ट स्टेप में वन को मल्टीप्लाई कर देना फोर माइनस सेवन योटा से, और ये फोर प्लस सेवन योटा और फोर माइनस सेवन योटा इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई कर देना है। ठीक है, और अब इसको जब भी इस तरह के नीचे सिचुएशन बन जाए तो हम ये वाला फार्मूला अप्लाई कर सकते हैं, A plus B into A minus B which is equal to A square minus B square के होता है। ठीक है, वही मैंने किया है कि ए प्लस बी और ए माइनस बी, और यहाँ पर ये बन गया हमारे पास ए स्केयर, ए का स्केयर यानी फोर का स्केयर माइनस माइनस बी का स्केयर यानी सेवन योटा का स्केयर आ गया। ठीक है, फोर का स्केयर सिक्सटीन आ गया और सेवन का स्केयर फोर्टी नाइन और योटा का स्केयर वैसे आ गया साथ इसमें। और योटा का जो स्केयर था उसकी वैल्यू हम जानते हैं कि माइनस वन होती है, मैंने योटा स्केयर लिखने की बजाय डायरेक्ट उसकी वैल्यू लिख दी है माइनस वन। अब माइनस और ये वाला माइनस ये मिलके प्लस हो जाएंगे, सिक्सटीन प्लस फोर्टी नाइन ये हमारे पास सिक्सटी फाइव आ जाएगा। और यहाँ पर लास्ट स्टेप में हमने क्या किया है कि सिक्सटी फाइव को लहदा लहदा डिवाइड कर दिया, four over sixty five minus seven over sixty five iota.
और ये हमारा फाइनल आंसर है, ठीक है। और ये हमारा फाइंड हो गया जी इनवर्स। नेक्स्ट इसका थर्ड पार्ट है फोर योटा। सिमिलरली आपने लेट कर लेना है जी के इक्वल, ठीक है, और इसका आपने रेसिप्रोकल ले लेना है। अब जस्ट देखें कि ऊपर वाले क्वेश्चन में फोर था, यानी कि रियल पार्ट भी था, इसमें अब रियल पार्ट नहीं है, ठीक है। तो जस्ट आपने फोर एयोटा का साइन चेंज करके मल्टीप्लाई और डिवाइड कर देना है, ठीक है, और one multiply by minus four iota, वो माइनस फोर एयोटा आ गया, और नीचे जब फोर एयोटा फोर एयोटा से मल्टीप्लाई होगा तो वो आ जाएगा फोर एयोटा होल का स्केयर, ठीक है, और साथ में ये वाला माइनस प्लस माइनस माइनस और माइनस माइनस से कैंसिल हो गया, बाकी बच गया four iota over sixteen iota square, ठीक है। और इसको हमने डिवाइड कर दिया फोर के साथ, फोर वन ज़ार फोर और फोर फोर ज़ार सिक्सटीन, ये यहाँ पर हमने डिवाइड कर दिया, ये बन गया हमारे पास minus one over four iota. अब माइनस कहाँ से आया, ये एयोटा स्केयर की वैल्यू पुट की है, ठीक है, एयोटा स्केयर की वैल्यू माइनस वन है और माइनस जो है बाहर आ गया और इन्वर्स जो है हमारा ये आ गया। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास क्वेश्चन नंबर सेवन, इसमें हमें पूछा गया है कि यानी कि साबित करना है हमने कि prove that sum as well as product of any two conjugate complex numbers is a real number. मतलब आप कोई कम्प्लेक्स नंबर लें और उसका साथ में कंजुगेट लें, तो कह रहा है कि अगर उनको हम यानी कि उस कम्प्लेक्स नंबर का और उसके कंजुगेट का हम सम करें, यानी कि उनको जमा करें, तो हमारे पास एक रियल नंबर आता है। एक बात, और दूसरी बात उसने ये पूछी है कि इसके साथ प्रोडक्ट भी जो है उन दो नंबर का, यानी कि कम्प्लेक्स नंबर और साथ में उसके कंजुगेट का, दोनों का प्रोडक्ट भी क्या है हमारे पास एक रियल नंबर आता है। तो लेट सपोज के let z equal to a plus b, a plus b iota, b या कम्प्लेक्स नंबर, एंड ये हमने एक कम्प्लेक्स नंबर ले लिया है z equal to a plus b iota, ठीक है। अब इसका हमने नेक्स्ट स्टेप में इसका कंजुगेट ले लिया, ये बार जो है ये कंजुगेट को शो करता है, और कंजुगेट लेने के लिए सिर्फ एयोटा वाली जो वैल्यू होती है उसका साइन चेंज कर देते हैं, वो कम्प्लेक्स नंबर का आ जाता है हमारे पास कंजुगेट, ठीक है, बी इट्स कंजुगेट। अब सबसे पहले हमने फाइंड करना है इसका सम, यानी z plus z बार, कम्प्लेक्स नंबर और साथ में उसका कॉन्जुगेट, उन दोनों को हमने सम किया, यानी A plus B iota plus A minus iota B, ठीक है। तो ये योटा बी और बी योटा या बी योटा बी ये आपस में कैंसिल हो गए, ये, और एक ये वाला ए और एक ये वाला, ये टू ए हमारे पास बन गए और सम जो है प्रूफ हो गया। आपके, आप देख सकते हैं कि जब हमने सम किया तो सम हमारे पास आया two A which is a real number, ठीक है। नेक्स्ट हमने प्रूव करना है कि z यानी कम्प्लेक्स नंबर और उसके कॉन्जुगेट का जो प्रोडक्ट है, यानी कि उन दोनों को आपस में ज़रब करें तो मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास वो भी एक रियल नंबर बनता है। तो सबसे पहले ये हमारे पास कम्प्लेक्स नंबर है और साथ में ये कम्प्लेक्स नंबर का कॉन्जुगेट है, ठीक है। बार को ख़त्म किया तो ये माइनस आ गया, यानी कि योटा वाली वैल्यू का साइन चेंज हो गया। अब हमने क्या किया कि ए को ए के साथ मल्टीप्लाई किया, फिर ए को माइनस योटा बी से मल्टीप्लाई किया, ये आ गया हमारे पास। फिर प्लस योटा बी को ए के साथ किया तो ये आ गया हमारे पास ए बी योटा, फिर plus minus minus iota square iota square, फिर बी को बी से किया बी स्केयर आ गया। अब ये प्लस वाला और माइनस वाला कैंसिल हो गए, minus B square iota square की वैल्यू माइनस वन पुट कर दी हमने। अब माइनस वन और ये माइनस वन माइनस माइनस और माइनस प्लस हो गए। आप देख सकते हैं कि जब हमने z और z बार को जो मल्टीप्लाई किया है which is equal to A square plus B square, और दोनों जो है हमारे पास रियल नंबर हैं, क्योंकि इसमें योटा वाली वैल्यू कोई भी हमें नज़र नहीं आ रही। तो हमारे पास A square plus B square मिलके एक रियल नंबर बनाते हैं, ठीक है, is also a real number, और जो हमें चाहिए था वो प्रूव हो गया, हेंस प्रूव्ड कि सम और प्रोडक्ट जो था वो दोनों हमारे पास एक रियल नंबर है।